Hello मेरे प्यारे बच्चों, आप कैसे हो? उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे हैं, अपना तैयारी भी बहुत ही अच्छे से चला रहे हो। अभी तो बहुत ही कम टाइम बचा हुआ है, तो अभी सिर्फ और सिर्फ रिवाइज करना है। अपना फिजिक्स को स्ट्रेंथ बनाने का ज़रूरत नहीं है, आप बायोलॉजी को स्ट्रेंथ बनाओ, क्योंकि बायोलॉजी आपको सिलेक्शन दिलाने में मदद करने वाला है और फिजिक्स आपका रैंक गिराने से बचा लेगा। तो दोनों का अलग-अलग इंपॉर्टेंस है, लेकिन दोनों इंपॉर्टेंट है, है ना। जैसे बच्चों मान लो अब बाजार में गए हैं, कुछ खरीदने गए हैं, आप खरीदने के बाद सामान लेके आपको तीन बैग आपके पास हो जाता है, तो उस सिचुएशन में आप करोगे क्या? दो बैग लेके घर आ जाओगे? नहीं, अब तीनों के तीनों बैग लेके आना है। ऑब्वियसली आपने खुद खरीद लिया है ना, तो यही चीज़ है, यही इंपॉर्टेंस है अपना फिजिक्स का <laughs> छोड़ के नहीं आने का है। और सिलेक्शन आपको मिल जाएगा बायोलॉजी एंड फिजिक्स केमिस्ट्री से, बट फिजिक्स आपका रैंक को बूस्ट कर देगा, है ना। तो यही इंपॉर्टेंट है। तो welcome back to my channel, मैं हूं खैरुल और आज हम लोग इस लेक्चर में पढ़ने वाले हैं मोस्ट प्रोबेबल क्वेश्चन का जो CIRCULAR MOTION है उस पार्ट को हम बहुत अच्छे से फोकस करेंगे, क्योंकि CIRCULAR MOTION से आपको क्वेश्चन पूछा जाता है। 2019 में तीन तीन क्वेश्चन आपको पूछा गया, तो इस चैप्टर का इंपॉर्टेंस है, है ना। तो इस चैप्टर को छोड़ो मत और आसान भी है बच्चों, तो इसीलिए मैं कहता हूँ इस चैप्टर को थोड़ा जो भी कॉन्सेप्ट है, छोटा-छोटा कॉन्सेप्ट है, उस सारे कॉन्सेप्ट को अब रिवाइज कर लो, अब बात काम हो जाएगा। शॉर्ट नोट्स को देखते जाओ, है ना। अब पुराना लेक्चर्स देखना चाहते हो तो आई बटन क्लिक करो, उस पर देख लो सारे के सारे लेक्चर्स, है ना। तो चलिए शुरू करते हैं। ओके बच्चों, तो सबसे पहला क्वेश्चन है हमारा, ये देखो, a particle is going in a spiral path as shown in figure with constant speed. आपको यहाँ पे एक पार्टिकल दिख रहा है, ये जो पार्टिकल है ये ऐसे ऐसे रोटेट करते करते नीचे आ रहा है, मानो एक स्पाइरल कॉर्ड है, स्प्रिंग टाइप का आप मान सकते हो। तो इस सिचुएशन में आपको चार ऑप्शन दिया हुआ है, यहाँ पे दिया हुआ है velocity of particle is constant, acceleration of particle is constant, उसके बाद बोला magnitude of acceleration is constant and then fourth one is magnitude of acceleration is increasing continuously. तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा वो आपको देखना है। सबसे पहली बात यहाँ पे आपको बोला आ, कि ये कांस्टेंट स्पीड, यहाँ पे क्या बोला कांस्टेंट स्पीड, इसका मतलब जो स्पीड है, वैल्यू ऑफ जो वेलोसिटी का जो मैग्नीट्यूड है वो क्या है, कांस्टेंट है। अगर ये स्पीड है कांस्टेंट है तो उस सिचुएशन में आप बोल सकते हो tangential acceleration is zero. Obvious बात है, क्योंकि यहाँ पे हम जानते हैं tangential acceleration is nothing but rate of change of velocity, तो उसका मैग्नीट्यूड को ही बताया जाता है। तो यहाँ पे मैग्नीट्यूड का कोई चेंज नहीं हो रहा, is constant, so I can say acceleration, tangential acceleration is zero. Okay, उसके बाद ये कांस्टेंट एक वेलोसिटी से, कांस्टेंट स्पीड से घूम रहा है, बात समझ में आ रहा है। तो उस सिचुएशन पे हम जानते हैं एक्सीलरेशन, जो सेंट्रिपेटल एक्सीलरेशन आता है या फिर हम उसको नॉर्मल एक्सीलरेशन बोलते हैं, which is responsible for CIRCULAR MOTION। जो CIRCULAR MOTION कराने के लिए एक एक्सीलरेशन रेस्पॉन्सिबल है, तो ये मान लो इस डायरेक्शन पे जो सेंट्रिपेटल एक्सीलरेशन होता है उसको हम ऐसे बोल सकते हैं, this is S equals to V square divided by इसका रेडियस हम मान लेते थे सेंटर से आप आर रेडियस पे है, तो ये है। बात समझ में आया? तो ये centripetal acceleration towards the centre of the circular path, ये हम जान रहे हैं, या फिर आप इसको नॉर्मल एक्सीलरेशन बोल सकते हो। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, ये एक्सीलरेशन ऑब्वियसली यहाँ पे जाएगा तो इस डायरेक्शन पे, यहाँ पे जाएगा तो इस डायरेक्शन पे, यहाँ पे जाएगा तो इस डायरेक्शन पे, मतलब ऐसे डायरेक्शन पे अपना डायरेक्शन ये चेंज कर रहा है, वेरी करते जा रहा है। बात समझ में आ रहा है? रेडियल डायरेक्शन है, डायरेक्शन चेंज हो रहा है। बट यहाँ पे आप देख सकते हो इसका अगर नेट एक्सीलरेशन में बात करूँ तो नेट एक्सीलरेशन उसका मैग्नीट्यूड स्क्वायर प्लस एटी का मैग्नीट्यूड स्क्वायर, और सिंपल आप बोल सकते हो यही एसी का जो वैल्यू होगा v square divided by r आने वाला है। बट यहाँ पे मैंने कौन सा लिखा, this the magnitude of acceleration बच्चों। तो आपको सिंपल यहाँ पे लिखना है, ये दोनों ऑप्शन से आप कंफ्यूज हो सकते हो कि सेकंड एंड, uh, थर्ड ऑप्शन से, बट ये आपको याद रखना है कि option three will be correct, क्योंकि यहाँ पे देखो magnitude of acceleration is constant, यहाँ पे एक्सीलरेशन कांस्टेंट इसका मतलब डायरेक्शन भी कांस्टेंट है। बात समझ में आ रहा है? तो यही चीज आपके दिमाग में रखना है क्योंकि acceleration is a vector quantity, keep it in your mind, ये हम जानते हैं, बेसिक नॉलेज है। तो आपको अगर आप ऑप्शन टू आप क्लिक करके आओगे तो माइनस वन आपको मिलने वाला है। बात समझ में आया? तो प्लस फोर के लिए आपको ऑप्शन फोर, अ, थर्ड आपको क्लिक करना पड़ेगा। ओके, समझ में आ गया? तो चार मार्क आपको मिल गया। बहुत ही आसान सवाल है बट कॉन्सेप्चुअल है, वेक्टर का कॉन्सेप्ट आ रहा है यहाँ पे। ओके, सो नेक्स्ट क्वेश्चन में पहुँचते हैं। This is the second question. देखो यहाँ पे बच्चों, uh, if, uh, the equation of displacement of particle moving on a circular path is given by, ये आपको थीटा दिया हुआ है this much value, where theta is in radian and t is in second. हम जानते हैं theta is the angular displacement और t जो है वो हमारा टाइम होता है, time factor. Okay, uh, then angular velocity of particle after 2 second, uh, from it starts. तो ये आप देख सकते हो जो काइनेमेटिक्स में हमने पढ़ा था motion in a straight line पे, उसका जैसा ही है। जैसे डिस्प्लेसमेंट आपको दिया हुआ रहता है फंक्शन ऑफ टाइम, हमें वेलोसिटी चाहिए होता है तो हम इसको क्या कर लेते हैं, dx अपन dt कर लेते हैं। वही सेम तरीका यहाँ पे, यहाँ पे थीटा दिया हुआ है two, uh, t cube plus zero point five. अगर आपको ओमेगा चाहिए, ओमेगा मीन्स एंगुलर, uh, स्पीड या फिर angular velocity, uh, that is, uh, d theta upon d t. Okay, so आप इसको डिफरेंशिएट कर लो तो आपको काम बन जाएगा टी स्क्वायर, और ये कांस्टेंट है तो इसका वैल्यू जीरो आएगा। But at t equals to two second या फिर आफ्टर टू सेकेंड यहाँ पे कितना होने वाला है, uh, so I can write omega will be six multiplied by two square, that is, uh, four, and, uh, 6 multiplied by 4 equals to 24. So I can say 24 radian per second will be your angular, uh, velocity after 2 second from it starts. Okay.
जब यहाँ पे स्टार्ट शुरू किया था, स्टार्ट शुरुआत जब किया था उस सिचुएशन में हम जीरो मान सकते हैं, उसमें कोई शक वाली बात नहीं है। तो सिंपल हम यहाँ पे इसको लिख चुके हैं। बात समझ में आया क्यों ऐसा करें, क्योंकि this is the function of what, time है। अगर ये थीटा यहाँ पे कांस्टेंट होता, यहाँ पे थीटा कांस्टेंट होता तो हम डिफरेंशिएट नहीं करते, सीधा हम बोल सकते हैं ओमेगा इक्वल्स टू जीरो। या फिर यहाँ पे अगर एक्सीलरेशन, जो आपका एक्सीलरेशन है वो कांस्टेंट होता, इसे फंक्शन ऑफ टाइम नहीं होता, तो हम काइनेमेटिक इक्वेशन लगाते जो CIRCULAR MOTION का है, जैसे omega, omega final equals to omega initial plus alpha into T, alpha हम जानते हैं एंगुलर एक्सीलरेशन वगैरह वगैरह चीजें हम यहाँ पे करते हैं। ये कॉन्सेप्ट था, कॉन्सेप्ट वीडियो में आपको देख लिए होंगे या फिर आपने तो कहीं ना कहीं से आपने पढ़ भी लिए होंगे। आप रिवीजन का वक्त है तो रिपीट कर रहे हो। ओके, सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, थर्ड वाला क्वेश्चन देखो। A ball uh, is suspended by a thread of length L. What is the what minimum horizontal velocity has to be imparted to the ball uh, for it to reach the height of suspension? जैसे हम मान सकते हैं यहाँ पे एक बार ऐसे सस्पेंशन में यहाँ पे एक थ्रेड से यहाँ पे एल लेंथ का एक बॉल को मैंने ऐसे लगा दिया, तो उस सिचुएशन में मैंने इसको एक हॉरिजॉन्टल रफ्तार दिया, जैसे मैं मान लेता हूँ ये यू रफ्तार दिया, तो ये कितना, इस ये कितना होना चाहिए, कितना मिनिमम वैल्यू होना चाहिए क्योंकि ये यहाँ तक पहुँच जाए, ये यहाँ से यहाँ तक पहुँच जाए, मतलब CIRCULAR MOTION चल रहा है, ये यहाँ से यहाँ तक पहुँच जाए, तो इस वेलोसिटी मतलब मिनिमम पहुँच जाना है, तो यहाँ पे हम बोल सकते हैं फाइनल वेलोसिटी is zero, इसमें कोई शक वाली बात नहीं, फाइनल वेलोसिटी हम यहाँ पे जीरो लगा सकते हैं। तो ये ऐसा सिंपल हॉरिजॉन्टली यहाँ पे पहुँच जाएगा, है ना बच्चों। ओके, सो इसका मास है, इसका क्या है, कुछ ना कुछ मास होगा, मास इतना है, इसने वेलोसिटी इंपार्ट करा है, तो वेलोसिटी इंपार्ट करा तो इसका मतलब यहाँ पे काइनेटिक एनर्जी is there बच्चों, तो initial kinetic energy is there, plus आप देख सकते हो वर्क डन, आप क्या बोलोगे, वर्क डन बाय कौन सा force, mg force, by mg force, okay, equals to final kinetic energy. यहाँ पे फाइनल काइनेटिक एनर्जी क्या होने वाला है, जीरो होने वाला है बच्चों। ये चीज आपके दिमाग में रखना है क्योंकि यहाँ पे ये सिर्फ यहाँ पे ही पहुँचना है, तो उस पॉइंट पे वेलोसिटी जीरो हो जाए तो यहीं पे पहुँच जाएगा, बस उसको उतना पहुँचना चाहिए, this the condition आप बोल सकते हो, है ना बच्चों। Okay, so kinetic energy will be half M U square, और यहाँ पे जो आपका यहाँ पे वर्क डन है वो क्या है, देखो M G is in downward direction, ये जो डिस्प्लेसमेंट है वो एल डिस्प्लेसमेंट है क्योंकि हम जानते हैं M G is a conservative force, और कंजर्वेटिव फोर्स में क्या होता है, पाथ पे डिपेंड नहीं करता है, इनिशियल एंड फाइनल पॉइंट पे ही डिपेंड करता है। बात समझ में आ रहा है। तो इस सिचुएशन में m g in downward direction multiplied by L equals to zero, so M M gets cancelled out, so U will be what, U square equals to twice G into L, so square हटा देंगे इसको, अंडर रूट हो जाएगा, तो Option will be under root two G L. The very simple question बच्चों, ये option 2 will be your correct answer. मेरे ख्याल से ये सवाल आपको समझ में आ गया और इसके ऊपर क्वेश्चन आपको पूछता है तो इसीलिए बेसिक सवाल ही पूछता है। नीट में एक चीज़ याद रखना, नीट या फिर, आ, सी डबल ई एग्जाम जो है, आ, उसमें बेसिक क्वेश्चन ही पूछता है, बहुत सारे क्वेश्चन पूछा जाता है क्योंकि नीट में पूछता है 45 क्वेश्चन, आ, जो सी डबल ई है उसमें 40 क्वेश्चन पूछा जाता है, मतलब टाइम के ऊपर यहाँ पे बात चल रहा है, टाइम वेरियर है यहाँ पे। आ, तो आप देख सकते हो 45 या फिर एक घंटे के अंदर 40 क्वेश्चन सॉल्व करना, अब बहुत बड़ा बड़ा क्वेश्चन दे देगा तो दिक्कत हो जाएगा, बच्चे नहीं कर पाएंगे, तो इसीलिए स्पीड इंपॉर्टेंट है। तो नीट और सी डबल ई एग्जाम जो है वहाँ पे आपको स्पीड एंड एक्यूरेसी लेवल देखा जाता है, आपका कितना स्पीड है और क्वेश्चन देखते तुरंत आपको क्लिक हो रहा है कि नहीं, ये मैटर करता है बच्चों, है ना। तो ज़्यादा डरने का ज़रूरत नहीं है, है ना, आसान सवाल आने वाला है। और आपने अभी जे जेई का एग्जाम देखा होगा, बहुत सारे आसान आसान सवाल आ रहा है, तो, अ, NEET2020 भी बहुत ही आसान होने वाला है, तो टेंशन मत लो, बट आपको स-, अपना जो सिली मिस्टेक्स है उसको अवॉइड करना है, बस उतना मैं कहने वाला हूँ। Okay, so this is the question, fourth question. A point mass, uh, M is suspended from a light thread of length L fixed at O, okay, is whirled in horizontal circle at, uh, constant speed as shown. यहाँ पे constant speed हम मान लेते हैं v है। Uh, for an observer stationary with respect to mass, observer जो है वो stationary with respect to mass है। Okay, uh, force on mass R, यहाँ पे आपको देखना है forces on mass, यहाँ पे आपको actual में आपको पूछ रहा है फ्री बॉडी डायग्राम, आपका थोड़ा कॉन्सेप्ट चेक कर रहा है, आपको फ्री बॉडी डायग्राम बनाना आता है कि नहीं। देखो जब यहाँ पे एक सब चीजें बोला, यहाँ पे बच्चे कंफ्यूज हो सकते हैं, तो ये जो बोला कि for an observer stationary with respect to mass, stationary with respect to mass, a observer कहाँ पर है, उस मास पे ही बैठा हुआ है, तभी जाके तो मास के रेस्पेक्ट में खुद को क्या मानेगा कि वो रेस्ट में है, या फिर मास के मतलब मास जितना स्पीड से घूम रहा है वो खुद उतना स्पीड से उसको घूमना पड़ेगा, तो मास को ही बिठा, मास के ऊपर ही इस आदमी को बिठा लेते हैं। समझ में आ रहा है, ऑब्जर्व करना है तेरे को, इसके ऊपर बैठ फिर घूम बस। तो अब इस सिचुएशन में जब यहाँ पे रेस्ट में है तो हम जानते हैं, अ, जब यहाँ पे अब रेस्ट में हो जाता है तो उसको लगता है कि बाहर के डायरेक्शन पे कोई एक फोर्स उसको खींच रहा है, then that force is called pseudo force. वो इमेजिनरी फोर्स होता है, धोखाधड़ी फोर्स होता है, और उस फोर्स को हम लोग सेंट्रीफ्यूगल फोर्स बोलते हैं बच्चों। तो इसमें अगर मैं, अ, जो भी फ्री बॉडी डायग्राम बनाऊं तो यहाँ पे मैं इसको लिखूंगा टेंशन और नीचे के डायरेक्शन पे लिखूंगा एम जी, और जो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स है that is ये F C, this direction. So which, which option will be correct answer? को बहुत बच्चे इसको आप लगा सकते हैं, तो ये ऐसा नहीं है, इसको नहीं लगाने का, option 3 will be your correct answer, क्योंकि यही प्रॉपर, अ, इसको बता रहा है जो भी यहाँ पे रेफरेंस बताया गया, क्योंकि एक ऑब्जर्वर, जो भी हम फ्री बॉडी डायग्राम बनाते हैं, ऑब्जर्वर is very important. बात समझ में आ रहा है, ऑब्जर्वर is very important.
तो अगर मैं ग्राउंड से देखता तो ये वाला ऑप्शन आता, बात समझ में आया, लेकिन यह मैं यहाँ पे मास से ही देख रहा हूँ, तो इसीलिए option 3 will be your correct answer. बहुत ही सिंपल सवाल था बच्चों, बट कॉन्सेप्चुअल था। ओके, अब मूव टू 5 नंबर क्वेश्चन, फिफ्थ है। तो यहाँ पे देखो, a car is travelling with linear velocity v on a circular road R, okay, circular road of radius R. If its speed is decreasing at rate of a meter per second square, the net acceleration will be. So अब सिंपल है, यहाँ पे देख लेना, यहाँ पे सर्कुलर पाथ ये है, तो यहाँ पे मान लेते हैं ये गाड़ी है, ये इतना स्पीड से चल रहा है, आ, जो लीनियर वेलोसिटी v है, इसमें कोई शक वाली बात नहीं है, जिसका यहाँ पे आप देख सकते हो इसका radius of this curvature will be r, ये हम जान रहे हैं। ओके, मजा आ गया बहुत अच्छे से। तो इस डायरेक्शन पे जो एक्सीलरेशन होगा बच्चों, ये ए बोल लेते हैं, बट ये नेगेटिव होगा, क्यों? क्योंकि यहाँ पे डिक्रीजिंग हो रहा है, तो मैं यहाँ पे ऑपोजिट डायरेक्शन भी दिखा सकता हूँ, इसमें कोई शक वाली बात नहीं है, ये इस डायरेक्शन पे है ना बच्चों। ओके, कांस्टेंट रेट में मतलब धीरे धीरे डिक्रीज हो रहा है, बट ये सर्कुलर मोशन कर रहा है, इसके कारण यहाँ पे क्या नॉर्मल एक्सीलरेशन आने वाला है या फिर सेंट्रीपिटल एक्सीलरेशन आने वाला है। That centripetal acceleration will be v square divided by r आने वाला, तो ये हमारा आया हुआ है। और दूसरा एक्सीलरेशन जो है टेंजेंशियल है, वो n tangential equals to a आएगा। तो आप देख सकते हो this is the tangential acceleration, ये हम बोल सकते हैं, और ये हमारा नॉर्मल एक्सीलरेशन है। सो, अगर मैं इसका नेट एक्सीलरेशन निकालना चाहूँ तो ऑब्वियस बात है ये वाला हमारा नेट एक्सीलरेशन होगा, और सॉरी ये इस डायरेक्शन पे आ, एक ही बात है, आप यहाँ पे लिख सकते हो, इसमें कोई शक वाली बात नहीं, इस डायरेक्शन पे दिखना है तो ये वाला एक्सीलरेशन का डायरेक्शन बच जाएगा। बात समझ में आया कि नहीं बोलो? तो ये वाला एटी का डायरेक्शन है, this is the net acceleration. Net acceleration will be what? A n square plus a t square. तो आप सिंपल है यहाँ पे v square divided by r whole square into s plus a square, और इसको अंडर रूट कर देने का है। So option 3 will be your correct answer. तो मेरे ख्याल से आपको ऑप्शन 3 भी करेक्ट दिख रहा है। सो सिंपल, वेरी सिंपल सवाल था बच्चों, वेरी सिंपल, इससे सिंपल तो सवाल हो ही नहीं सकता। ऐसा टाइप का ही क्वेश्चन पूछता है बच्चों, देख लेना आप 2019 का सवाल उठा के आप देख लो, बहुत ही आसान सवाल था। Okay, so, uh, sixth number question आप देखते हैं यहाँ पे, a smooth wire of length, uh, this much value, okay, 2 pi r दिया हुआ है, उसका लेंथ है, uh, is bent into a circular, uh, into a circle and, uh, kept in a vertical plane. इस प्लेन पे इसको एक ऐसे वायर है, उसको क्या करा, स्मूथ है, uh, उसको ऐसे, uh, एक सर्कल बनाया गया और सर्कल बना के उसको एक, uh, ऐसे वर्टिकल प्लेन पे उस पर रख दिया। A bead can slide smoothly on wire. Okay, when the circle is rotating with angular speed omega about the vertical diameter AB, इसके about ये ऐसे रोटेट कर रहा है as shown in figure. The bead uh, is at rest with respect to the circular ring at position P. Okay, Uh, as shown in figure, ये भी दिया हुआ है। Uh, then the value of omega square equals to, ये कितना होने वाला है, बस ये ऐसा है। तो इसका मतलब आप यहाँ पे देख सकते हो कि ये ऐसे रोटेट करेगा, ये बीट क्या करते रहेगा, ऐसे ऐसे रोटेट करते रहेगा। तो आप देख सकते हो अगर इसका रोटेशन का एक, uh, मैं एक डायग्राम बना लूँ तो दिस इज द सेंटर, और यहाँ पे सेंटर, अ, जो भी रेडियस है उसका वैल्यू आपको दिया हुआ है आर डिवाइडेड बाई 2 दिया हुआ है, और this is the centre of this sphere, ये, अ, sorry circle, this is the centre of this circle. तो अगर सेंटर ऑफ द सर्कल हमें पता है तो इस पॉइंट से हम जानते हैं इसका जो भी वैल्यू होगा वो आर है and this is R by two. Okay, so ये हाइट भी हम निकाल सकते हैं, इसमें कोई शक वाली बात नहीं है। आ, तो यहाँ पे आप देख लो, अब इस कंडीशन पे क्या होगा, ये बीट को यहाँ पे रखना है, टेंशन ने यहाँ पे नहीं रखा, स्ट्रिंग से लटका के नहीं रखा गया है, बस सिंपल यहाँ पे इसको ऐसे रखा गया और यहाँ पे स्मूथ है, है ना, स्लाइड कर सकता है। जैसे मैं घु-, घुमाते गया तो एक पोजीशन पे जाकर रेस्ट हो गया और ये ऐसे ऐसे घूमते रहा। बात समझ में आ रहा है? ऐसे मैंने घुमा दिया तो ये चारों की ओर ऐसे ऐसे घूम रहा है। सर्कल ऐसे रखा हुआ है, सर्कल को मैं कैसे डायग्राम दिखाऊं, मेरे पास नहीं है कुछ। <laughs> सर्कल ये है, ये सर्कल है, इसको ऐसे घुमाया जा रहा है, तो इसको ऐसे घुमाया जा रहा है, तो यहाँ पे नीचे था तो ये घुमाते ही जो स्पीड बढ़ाते ही ये ऐसा बेड ऊपर चला गया, तो यही तो है, यहाँ पे था तो बेड यहीं पे चला गया और ये ऐसे ऐसे रोटेट अपना चालू कर दिया, ये CIRCULAR MOTION है, दिस आर। ओके, सो हम ये एंगल निकाल सकते हैं, this, uh, perpendicular by hypotenuse equals to half, that means theta का वैल्यू यहाँ पे मैं बोल सकता हूँ थीटा इक्वल्स टू 30 डिग्री, यहाँ पे मैं बोल सकता हूँ, क्योंकि perpendicular by hypotenuse equals to sine theta होता है और यहाँ पे जो भी वैल्यू होगा वो कितना है, हाफ होगा, तो थीटा विल बी 30 डिग्री। ओके, अब यहाँ पे जो फोर्स लग रहा है बच्चों वो कौन सा फोर्स है, this is the normal force. क्या होगा, ये नॉर्मल फोर्स है, तो हम बोल सकते हैं ये नॉर्मल फोर्स है, और ये बीड है तो बीड का कुछ ना कुछ तो मास होगा, तो ये मास है यहाँ पे, और हम देख सकते हैं इस इनवर्ड डायरेक्शन पे हमारा एक फोर्स आएगा जिसको हम लोग बोलेंगे सेंट्रीपिटल फोर्स। क्या बोलेंगे, सेंट्रीपिटल फोर्स, वो इसको बैलेंस करने वाला है। अगर ये थीटा है तो that will be also theta. So मैं लिख सकता हूँ, अ, N cos theta equals to M G और N sine theta, uh, will be what, आप बोल सकते हो M V square divided by R होने वाला है। मेरे को ओमेगा स्क्वायर चाहिए तो यहाँ पे मैं M omega square into R put कर सकता हूँ। इसको मैं अगर डिवाइड कर दूँ, ये, ये gets cancelled out, M M gets cancelled out, तो सिंपल है tan theta will be omega square R into G. तो यहाँ पे आर डिवाइडेड बाई 2 आने वाला है, तो ये आपको देख सकते हो डिवाइडेड बाई ये 2 होगा। ओके, सो यहाँ पे आप ओमेगा स्क्वायर का वैल्यू क्या होगा, twice G divide, divided by R into tan 30. Okay, so twice g divided by root 3 into r. So this is the value of omega square. So मेरे ख्याल से आपको पता चल गया होगा कौन सा ऑप्शन होने वाला है, तो option 2 will be your correct answer. तो यहाँ पे आप देख सकते हो ऑप्शन 2 हमारा करेक्ट है, है ना बच्चों? ओके, मजा आ गया। ओके, सो, uh, नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 7। A motorcyclist moving with velocity of, uh, 72 kilometers, जो वेलोसिटी है वो 72 kilometers per hour. So इसको मैं मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करने वाला हूँ, तो देखो यहाँ पे 4 मतलब 20 मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट हो गया। Okay, on flat road takes a turn on road, uh, at a point where the radius of curvature of road is 20 uh, meter. Okay, so radius हमारा कितना है, 20 मीटर है। Acceleration due to gravity g will be, आप देख रहे हो यहाँ पे 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर आ रहा है। In order to avoid, uh, skidding he must not bend with respect to, he must not bend with respect to vertical plane by an angle greater than this. Okay, कितना एंगल से ज्यादा वो नहीं, आ, बैंड होना चाहिए कि ये ऐसे स्किड ना करे। ओके, सो अब देख सकते हो बाइक, जो बाइकर है ये ऐसे मान लो ये बाइक है, ये ऐसे चलता है, बट जब टर्न आता है तो हम क्या करते हैं, थोड़ा ऐसे इंक्लाइंड हो जाते हैं ताकि हमारा यहाँ पे स्किड ना हो जाए, हमें क्या नहीं हो जाए, स्किड ना हो जाए। अगर ये कॉन्सेप्ट आपको नहीं पता तो मेरा, आ, यूट्यूब चैनल पे जाओ, रैपिड रिवीजन कोर्स में चले जाओ और बैंकिंग ऑफ रोड यहाँ पे, पे क्या आपको एक लेसन मिल जाएगा, तो उस लेसन में आप जाके देख सकते हो, आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। फिर इस क्वेश्चन को आप देख लो, आराम से समझ में आ जाएगा। तो इस सिचुएशन में क्या होगा, थोड़ा बैंड होने वाला है, तो वर्टिकल के साथ इतना बैंड हो गया, ये हमें पता चल गया है ना बच्चों। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो भी है, यहाँ पे एम जी फोर्स लगने वाला है और यहाँ पे M V square by R लगने वाला है, और यहाँ पे हम लोग इसको नॉर्मल रिएक्शन का एक एन कॉस थीटा लगा सकते हैं और इस डायरेक्शन पे एन साइन थीटा लगा सकते हैं, क्योंकि फ्रिक्शन यहाँ पे जो है वो बहुत ही नेग्लिजिबल है, काम नहीं करने वाला है ना बच्चों। तो नॉर्मल फोर्स यहाँ पे है ना, इस डायरेक्शन पे नॉर्मल फोर्स, इसका एक कंपोनेंट इधर बनाया, दूसरा कंपोनेंट इधर बनाया, तो यहाँ पे N sine theta equals to M V square by R और यहाँ पे N cos theta equals to M G हो जाएगा। दोनों को डिवाइड करेंगे तो हमें क्या मिलने वाला है, टेन थीटा मिलने वाला है। टेन थीटा इक्वल्स टू आप बोल सकते हो V square divided by R into G. ये आपने जो फॉर्मूला है ये आपने पढ़ा भी है, आपको पता भी है, तो इसीलिए मैं सिंपल यहाँ पे आपको बता दिया। अगर आपको वो कॉन्सेप्ट नहीं पता तो रैपिड रिवीजन कोर्स में जाओ, आपको पता चल जाएगा। आपको बता भी दिया मैंने, क्योंकि ऐसे स्किड हटता है ताकि हमें स्किड ना हो जाए, हम थोड़ा इंक्लाइंड होते हैं, उससे ज़्यादा करते हैं तो हम नीचे गिर जाएँगे, क्योंकि टॉपलिंग होने वाला है। यहाँ पे क्या हो जाता है, टॉपलिंग हो जाता है। तो टू अवॉइड टॉपलिंग, तो उसका भी एक कंडीशन मैंने वहाँ पे बताया हुआ है, तो उसको चेक कर लेना। मैं ज़्यादा टाइम नहीं लगने, मैक्सिमम पाँच मिनट लगेगा, थोड़ा फास्ट देख लेना। तो यहाँ पे आप टेन थीटा का वैल्यू निकालना है। सो वी स्क्वायर will भी हम जानते हैं जो ट्वेंटी दिया हुआ है, और आप यहाँ पे जो आपको आर का वैल्यू ट्वेंटी है, जी का वैल्यू हंड्रेड है, तो यहाँ पे ट्वेंटी ट्वेंटी गेट्स कैंसल्ड आउट। यहाँ पे आप देख सकते हो टू होने वाला है। So tan theta will be two, that is अब थीटा इक्वल्स टू टेन इनवर्स टू मिलने वाला है। तो ये आपका टेन थीटा का वैल्यू दिया हुआ है, क्योंकि हम जब रेसिंग करते हैं, हम जब क्या करते हैं, रेसिंग करते हैं, तो उस सिचुएशन में कभी-कभी आपको रास्ते में सामने वैसे लिखता है कि स्पीड लिमिट इतना, स्पीड लिमिट इतना, अगर इतना आप जाते हो तो बैंकिंग, अ, जो रोड है ना, तो वो बैंक्ड, कभी-कभी आपको ऐसा लगता है कि बैंक्ड रोड है, ऐसे इंक्लाइंड शेप रहता है, मतलब इतना आपको बनाया हुआ है, बात समझ में आ रहा है, इतना आपका जो भी बैंक्ड, अ, रोड को ऐसे बैंक करके रखा हुआ है, आपको सीधा चलाना है। अगर ऐसा सीधा है, ये ऐसा रोड फ्लैट है, तो उस सिचुएशन में हमें थोड़ा इंक्लाइंड होना पड़ता है। अब अगर रेसर हो, बाइक राइडर हो, तो आपको पता है थोड़ा आपको इंक्लाइंड होना ही है, नहीं तो आप समझ रहे हो स्वर्गवासी हो जाओगे। ओके, सो एट्थ नंबर सवाल यहाँ पे देखो, a frictionless track A B C D ends, uh, in a circular loop of radius r, body slides down the track from point A, यहाँ से ऐसे ई करके स्लाइड होके आ रहा है, uh, which is at height, uh, 5 centimeter. Maximum value of r for which, uh, for a body to complete the loop successfully. यहाँ पे ऐसे ये नीचे ऐसे आ रहा था और नीचे ऐसे जाके ये लूप को पूरा कंप्लीट कर ले, यही आपको क्वेश्चन पूछा गया। और यहाँ पे आपका ये बॉल है, मतलब बॉडी है, ये स्लाइड करते आया करते आया, तो ये वाला अगर सेंटर है तो बच्चों यहाँ पे आपको यहाँ पे आकर कुछ ना कुछ वेलोसिटी तो गेन कर लिया होगा, क्योंकि ये हाइट पे है तो यहाँ पे पोटेंशियल एनर्जी है, तो पोटेंशियल एनर्जी यहाँ पे कन्वर्ट होके कहाँ पे आ जाएगा, ये काइनेटिक एनर्जी पे पहुँच जाएगा। तो इस वेलोसिटी क्या करेगा, इसके पास तो हॉरिजॉन्टल कुछ वेलोसिटी आ जाएगा, तो इस हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी के कारण ये कितना होना चाहिए रेडियस ताकि ये पूरा कंप्लीट सर्कल बन जाए। तो हम जानते हैं बच्चों, अगर कंप्लीट सर्कल बनाना है इस वाले ऐसे ओपन, अ, ट्रैक के, मतलब इनसाइड द ट्रैक, या फिर आप बोल सकते हो अगर ये इसको ऐसे एक स्ट्रिंग से लटकाया हुआ है, तो उस सिचुएशन पे उसका जो इनिशियल वेलोसिटी है वो कितना होना चाहिए, less, uh, greater than equals to, uh, under root five G R या फिर फाइव जी एच, यहाँ पे एल, हाँ आर ही बोल लेते हैं, फाइव जी आर, ये होना चाहिए। बात समझ में आ रहा है कि नहीं बोलो। तो इसका मतलब इस पॉइंट से जब ये नीचे इस पॉइंट पे आएगा, ये पॉइंट को यहाँ पे बी लिखा हुआ है, तो इस बी पॉइंट पे आएगा, तो इस बी पॉइंट का जो रफ्तार है, आ, इसके बराबर होना पड़ेगा। बात समझ में आया कि नहीं बोलो। तो यही जब होगा तब हम बोल सकते हैं कि ये ऐसे ही करके घूमने वाला है। तो इस पॉइंट पे वेलोसिटी कितना है वो हमें निकालना है। इस वेलोसिटी में कितना वेलोसिटी आना है with respect to that H, मैं यहाँ पे एच लिख रहा हूँ, आ, क्योंकि पॉइंट फाइव, फाइव सेंटीमीटर को मैं सेंटीमीटर में मीटर में कन्वर्ट करना नहीं चाह रहा हूँ अभी फिलहाल, तुरंत होने वाला है, आप देख सकते हो। तो यहाँ पे देखो पोटेंशियल एनर्जी से यहाँ पे काइनेटिक एनर्जी, क्योंकि यहाँ पे पोटेंशियल एनर्जी जीरो बनने वाला है, so M G H equals to क्या बोलोगे बच्चों, M V square, M M gets cancelled out, तो V square will be twice G H, तो इसको स्क्वायर हटा देने के under root two G H होने वाला है। अब यही इसके बराबर होगा क्योंकि उतना ही वेलोसिटी उसको मिला, अब उतना वेलोसिटी मिला और उतना वेलोसिटी अगर ये क्लोज लूप बना ले तो उस सिचुएशन पे उसका जो भी वेलोसिटी है मिनिमम वेलोसिटी का बराबर तो होना पड़ेगा। सो इस सिचुएशन पे आप बोल सकते हो under root five G R के बराबर हो गया। So roots root get cancelled out, two तो कैंसिल नहीं कर सकते, G G gets cancelled out. So आप बोल सकते हो आर का वैल्यू जो है, इस इक्वेशन से मैं बोल सकता हूँ आर का वैल्यू जो है टू बटे फाइव इंटू एच होने वाला है और एच का वैल्यू यहाँ पे फाइव सेंटीमीटर है, तो फाइव फाइव गेट्स कैंसिल्ड आउट, तो मैं बोल सकता हूँ two centimetre. So R should be two centimetre. बात समझ में आ रहा है कि नहीं बोलो? तो ये आपका आर का वैल्यू अगर टू सेंटीमीटर होने वाला है, इसका मतलब option one will be correct answer. तो उस सिचुएशन में क्लोज लूप बना लेगा। बच्चों बहुत मजादार सवाल है, बट एक ही लाइन पे खत्म हो चुका है। क्या लाइन था? ये वाला लाइन है, यहाँ पे वेलोसिटी का बराबर है और वही सेम एक ही स्टेप में क्वेश्चन खत्म। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है, इस बार के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट सवाल है। ओपन, ओपन ट्रैक के ऊपर क्वेश्चन पूछता है बच्चों, है ना, या फिर ऐसे स्ट्रिंग के ऊपर दे देगा, बस पूछ लिया। ओके, सो नाइन्थ सवाल है, figure shows a body A at the top of frictionless hemispherical inverted ball of radius R. If body starts uh, slipping, ये स्लिप कर रहा है from the highest point, इस पॉइंट से, uh, तो यहाँ पे क्या होने वाला है, then horizontal distance between the point and where it leap, uh, the leaps contact with sphere uh, and the point at which the body is placed. Okay, so इस बॉडी का इस प्लेस से मान लेते हैं यहाँ पे ऐसे स्लाइड करते करते आया, तो एक वक्त पे यहाँ पे ये ऐसे अपना जो कांटेक्ट है उसको ऐसे हटा लेता है। वो तो हम जानते हैं एक कंडीशन है, जब कांटेक्ट हटा जाएगा तो उस सिचुएशन में हमारा नॉर्मल रिएक्शन का वैल्यू क्या होता है, जीरो होता है। तो आपको बोला कि ये हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस एक्स का वैल्यू कितना है, वही सिंपल आपको पूछा है। तो मैं यहाँ पे इसको सॉल्व करने का कोशिश करता हूँ बच्चों, इसको थोड़ा आराम से देखना, बहुत ही आसान सवाल है, मैं आपको बता दूंगा। देखो ये हो हमारा टॉप है, है ना बच्चों, तो इस पॉइंट पे है, तो ये स्लाइड कर रहा है, तो उस सिचुएशन पे u का वैल्यू जीरो है। तो मैं मान लेता हूँ यहाँ पे आने के बाद ये मेरा सेंटर है, यहाँ पे आने के बाद कांटेक्ट छूट जाता है, तो अभी मान लेता हूँ कांटेक्ट अभी तक नहीं छूटा, तो उस सिचुएशन में ये इस डायरेक्शन पे ये वैल्यू रेडियस है उसका, तो यहाँ पे आप बोल सकते हो ये वाला एक एच है, ये काम में आने वाला है हमारा। तो अब यहाँ पे एम जी फोर्स आने वाला है और यहाँ पे अगर ये थीटा है तो मैं बोल सकता हूँ इस डायरेक्शन पे एक फोर्स आएगा जिसको हम लोग एम जी कॉस थीटा बोल सकते हैं। So M G cos theta और नॉर्मल रिएक्शन जो इस डायरेक्शन पे है minus N that is equals to M V square divided by R. वो आर कौन सा है, ये वाला रेडियस है, और वी जो है इस पॉइंट का वेलोसिटी है। बात समझ में आई, इस पॉइंट का टेंजेंशियल वेलोसिटी है। सो, अब इस सिचुएशन पे जब ये कांटेक्ट को छूट देगा तो उस सिचुएशन में n का वैल्यू क्या होगा, जीरो होगा, m m gets cancelled out, तो v square का जो वैल्यू होगा वो कितना होगा, आर जी कॉस थीटा, ये v square का वैल्यू है।
ओके, इतना हमें समझ में आता है, बट ये we square हमें पता नहीं है, वो we square को हमें निकालना है, तब जाके तो हम थीटा या फिर जो भी हमें डिस्टेंस निकालना है वो निकाल सकते हैं, ये एक्स का वैल्यू निकालना है। तो अगर we square चाहिए तो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे पोटेंशियल एनर्जी इस हाइट से अगर देखा जाए तो ये एम जी एच ऊपर है, ये नीचे स्लाइड करके यहाँ तक पहुँच गया, तो उस पर आप, अ, उसमें आप लगा दो जो भी हमारा, अ, काइनेटिक एनर्जी के बराबर। So M G H equals to kinetic energy के बराबर half M V square, simple है। M M gets cancelled out. H का जो वैल्यू है वो कितना है, एच का वैल्यू ये वाला है, एच का वैल्यू है, तो आप देख सकते हो आर इंटू वन माइनस ये वाला कितना होगा, ये अगर थीटा है तो ये कॉस थीटा हो जाएगा, तो आर माइनस कॉस थीटा ये बोल सकता हूँ, R into R cos theta, simple है। तो G A G into R one minus cos theta equals to half M, half V square. तो ये आपका we square का वैल्यू मिला। अब यहाँ पे we square का वैल्यू यहाँ पे अगर पुट कर दोगे तो आपको मिलने वाला है, तो आप धीरे से बहुत आराम से देखो यहाँ पे we square का वैल्यू पुट कर लेते हैं। तो उस सिचुएशन में जब we square का वैल्यू पुट करूँगा तो आर जी यहाँ पे पहुँच जाएगा, तो R G R G gets cancelled out, R G R G gets cancelled out. तो आप देख सकते हो one minus cos theta will be half cos theta, तो ये इस साइड में चला जाएगा, तो क्या बन जाएगा root three divided by two cos theta. So cos theta का वैल्यू जो है वो कितना आने वाला है, टू डिवाइडेड बाई थ्री, है ना बच्चों। तो ये कॉस थीटा का वैल्यू आया। हमें चाहिए ये एक्स, एक्स का वैल्यू कितना है यहाँ पे आर कॉस थीटा, इसका value sorry R sine theta, R sine theta, ये थीटा होगा तो आर ये वाला कॉस थीटा हो जाएगा, हॉरिजॉन्टल आर साइन थीटा होने वाला है। तो इसका वैल्यू अगर देखा जाए तो ये x का वैल्यू हमें x equals to r sine theta चाहिए। सो साइन थीटा का वैल्यू मैं आराम से निकाल सकता हूँ, साइन थीटा मतलब under root one minus cos square theta. So r into under root one minus cos square, इसका वैल्यू कितना, कॉस स्क्वायर थीटा का वैल्यू कितना है यहाँ पे फोर स्क्वायर, और यहाँ पे आपको यहाँ पे फोर डिवाइडेड बाई नाइन, इसका मतलब under root five divided by nine आने वाला है। तो आप देख सकते हो आपका जो आंसर होगा under root five R divided by three. So option जो है वो कौन सा है, option one will be your correct answer. मेरे ख्याल से आपको ये समझ में आया, अगर नहीं आया तो बच्चों मेरे को पूछो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। स्लाइड करा, एन का वैल्यू जीरो है, यहाँ पे लीव कर रहा है, इस कॉन्टेक्ट को लीव कर रहा है। ऑब्वियस बात है, कॉन्टेक्ट को अगर लीव कर लेगा तो नॉर्मल रिएक्शन कहाँ से आएगा बच्चों, आने का चांसेस ही नहीं है, आएगा भी नहीं। बात समझ में आया कि नहीं बोलो। तो यहाँ से हमने वी का वैल्यू मिला। अब ये जो हमने यहाँ पे लगाया, जो मैकेनिकल एनर्जी कंजर्वेशन हमने यहाँ पे लगाया, तो उस सिचुएशन में आप इसको देख सकते हो, we square का वैल्यू यहाँ पे मैंने पुट करा, सो थीटा का वैल्यू मिला, जो भी है कितना एंगल पे जाके ये आ, लिव होने वाला है, तो सिंपल है, तो वो हमने निकाल लिया है ना, तो बस खत्म। <laughs> ओके, सो अगला सवाल, so this is the last actually, है ना। तो यहाँ पे देखो, a block of mass ten K G Is in contact against the inner wall of a hollow cylindrical drum of radius 1 meter. The coefficient of friction between the block and the inner wall of uh, cylinder is 0.1. The minimum angular uh, velocity needed for the cylinder to keep the block stationary when cylinder is vertical and rotating about the axis. Okay, so मैं यहाँ पे पहले एक ड्राम को बना लेता हूँ, इसमें कोई शक वाली बात नहीं है। मैंने एक ड्राम को बना लिया, ये वाला एक मेरा ड्राम हो गया। तो ये जो उसका एक्सिस है, इस एक्सिस के अबाउट ये रोटेट कर रहा है विथ ओमेगा, है ना। और यहाँ पे क्या है, एक मास, एक ब्लॉक है जिस ब्लॉक का मास 10 केजी है और इसको ऐसे कांटेक्ट में रखा हुआ है और यहाँ पे जो उसका म्यू है वो 0.1 है। अब यहाँ पे देख सकते हो एम जी नीचे लग रहा है तो बॉडी स्लाइड कर देगा। स्लाइड नहीं करने के लिए या स्लाइडिंग को अपोज करने के लिए एक फोर्स आएगा जिसको हम लोग बोलेंगे फ्रिक्शन। ओके, अब हम यहाँ पे लिमिटिंग फ्रिक्शन को चेक करते हैं क्योंकि यहाँ पे आ, उसको उधर ही रहना है, मतलब स्टेशनरी रहना है, स्लाइड नहीं करना है, तो ऑब्वियस बात है limiting friction should be greater than this M G, ये हम जान रहे हैं। अब ये लिमिटिंग फ्रिक्शन के लिए आपको नॉर्मल फोर्स चाहिए होगा, तो नॉर्मल फोर्स इस डायरेक्शन पे है क्योंकि इस ब्लॉक पे ये सरफेस है तो ये सरफेस इस डायरेक्शन पे देगा। अब ये नॉर्मल फोर्स किसके बराबर है, जो सेंट्रीपिटल फोर्स है उसके बराबर है। सो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ एन का value M omega square into R, अरे ये लिख सकता हूँ कि नहीं बोलो, तो ये आपका आया। और एफ एल जो है उसका वैल्यू म्यू इंटू एन, हम जानते हैं एफ एल का वैल्यू कितना होता है mu into N, so point one और यहाँ पे M omega square into R. अब यहाँ पे इसको ऐसे यहाँ पे रहना है, जैसे यहाँ पे देखो stationary when sliding, okay so इस सिचुएशन में इसके बराबर एफ एल इक्वल्स टू ये वाला लिख लेते हैं, हम बोल सकते हैं इज ग्रेटर देन, हम बोल सकते हैं एम जी है। सो अब देखो इसको इसको गेट्स कैंसल्ड आउट, तो आप जो ओमेगा का वैल्यू है omega square is greater than G, देखो यहाँ पे omega square is greater than G divided by point one into R, और आर का वैल्यू यहाँ पे वन है और इसका जो जी है उसका वैल्यू पॉइंट वन हंड्रेड है। सो ओमेगा स्क्वायर आप देख सकते हो omega square is greater than hundred और इसको अंडर रूट कर दो, सो यहाँ पे क्या मिलेगा omega equals to greater than ten मिलने वाला है। सो ओमेगा का वैल्यू टेन से बड़ा होना चाहिए, इसका मतलब this the minimum value, ये तो होता है ना मिनिमम वैल्यू। तो सिंपल है बच्चों, ये वाला option C will be your correct answer, यहाँ से आपको पता चल गया। और ये बहुत ही सिंपल सवाल है, ये NEET2020 में आया हुआ है। चमक आया कि नहीं बोलो, तो यही है, बहुत ही आसान सवाल था, फ्रिक्शन का सवाल यहाँ पे इंक्लूड कर दिया, बस खत्म कर दिया। और जो यहाँ पे मैंने क्वेश्चन आपको कराया है, जो भी क्वेश्चन कराया है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है, मतलब पूरा चैप्टर को कवर करने वाला है। और मैं आपको ये भी बोलता हूँ, मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि इस दस क्वेश्चन में से आपको एक क्वेश्चन पूछ लेगा, ऐसा नहीं है। ऐसा क्वेश्चन डिराइव्ड होगा बच्चों, कॉन्सेप्ट वैसा ही रहेगा, जो भी चीज़ें मैंने आपको यहाँ पे समझाया वो सारे चीज़ एक जैसा ही रहेगा। क्वेश्चन अलग आ सकता है, सिचुएशन अलग आ सकता है, बट एक्चुअल, अ, जो थीम है वो क्या है, इतना ही रहने वाला है, है ना बच्चों। तो मेरे ख्याल से आपको इतना समझ में आ गया। तो thanks for watching, all the very best. आप अच्छे से तैयारी करो, मिलेंगे, bye bye and take care.